अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में Saudi Council Of Engineer के बारे में एक अपडेट शेयर करूंगा, जिनकी मेंबरशिप suspend हुई है। कुछ दिन पहले वीडियो बना के मैंने बताया था कि आपका प्रोफाइल अब लॉगिन हो सकता है। अब आप लोग जब लॉगिन कर रहे होंगे तो वहाँ पे आपको रिन्यूअल का ऑप्शन नहीं आ रहा है। जिनका मेंबरशिप एक्सपायर है वो रिन्यू नहीं कर सक रहे। वहाँ पे अभी आपको दो ही ऑप्शन मिल रहा होगा, एक ऑप्शन रिजम्पशन रिक्वेस्ट मेंबरशिप और एक ऑप्शन है स्टेटमेंट रिक्वेस्ट। और आप लोग देख रहे होंगे आपके प्रोफाइल में सस्पेंडेड Account लिखा हुआ आ रहा है, क्योंकि ये suspend किया गया है Saudi Council Of Engineer की तरफ से। वैसे तो ये सब पे मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ। देखिए, suspend कब होता है किसी का भी मेंबरशिप को Saudi Council Of Engineer suspend कब करता है? दो रीज़न हो सकता है। एक रीज़न, जब आप fake diploma certificate degree upload कर रहे हो। क्यों? क्योंकि वो लोग तो प्रॉपर वेरिफिकेशन करते हैं, आपका वेरिफिकेशन जब नहीं हो पाता है तब वो लोग suspend कर देते हैं। दूसरा कारण क्या है, आप जेन्युइन डाले हो लेकिन आप जो कॉलेज है, जो इंस्टीट्यूट है, जो यूनिवर्सिटी है, वो लोग वेरिफिकेशन का रिस्पॉन्स नहीं दे रहे। बार बार ट्राई करते हैं Saudi Council वाले, वो लोग नहीं देते हैं, तब जा कर के ये लोग suspend कर देते हैं। अब देखिए, जिनका फेक था, चलो वो तो चुपचाप बैठ जाएंगे कि भाई मेरा फेक था इसलिए suspend कर दिया, वो लोग कुछ बोलेंगे नहीं। लेकिन जिनका जेन्युइन डिग्री सर्टिफिकेट रहेगा उनका अगर suspend होगा तो भाई वो तो बोलेंगे ही। तो उनके लिए एक ऑप्शन है अपील का, अपील फॉर्म सबमिट करने का। मैंने इस पर भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है कि अपील फॉर्म को कैसे फिलअप करते हैं और कैसे उसको सबमिट करते हैं। तो पहले क्या प्रोसीजर था, जिनका भी मेंबरशिप suspend हुआ है और उनको अगर अपील करना हो तो appeal form Saudi Council of Engineer का वेबसाइट से डाउनलोड करके या फिर Saudi Council engineering office visit करके वहाँ से लेकर के उसको फिलअप करना पड़ता था, उसको फिलअप करके वहाँ पे सबमिट करना होता था। लेकिन अभी 2023 में Saudi Council Of Engineer वालों ने थोड़ा आसान कर दिया इस प्रोसेस को। अब वो फॉर्म को फिलअप करके आपको उनके ऑफिस विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने प्रोफाइल में लॉगिन करके ये जो ऑप्शन है रिजम्पशन रिक्वेस्ट मेंबरशिप, यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। वहाँ पे आपको जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा। यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, अपील वही लोग कर सकते हैं जिनका कॉलेज इंस्टीट्यूट जेन्युइन है। जिन लोगों ने फेक डाल दिया है, suspend हो गया है, वो तो अपील अब कर नहीं सकते हैं। क्या लिखोगे आप, क्या जस्टिफिकेशन दोगे?
अब देखिए, कई लोग मेरे साथ में फीडबैक शेयर कर रहे थे कि जिन लोगों ने फेक डाला था उनके साथ में क्या हुआ। 2021-22 तक मैंने बहुत सारे न्यूज़ चैनल देखा, बहुत सारे अखबार देखे, कहीं पे भी मेरे को कोई सॉल्यूशन इसका नहीं मिला। मैंने जब Saudi Council Of Engineer वालों से बात किया था उस समय भी उन्होंने यही कहा था कि देखिए ये जो है केस मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के पास चला जाएगा, जिसने भी गलत किया है उनका जो सुनवाई होगा वो कोर्ट में होगा, फिर बाद में जो फैसला आएगा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर वाले उनको बता देंगे, पुलिस उनको बता देंगे। तो अभी तक लोग वेट ही कर रहे हैं, जिनका भी Suspend हुआ है मेंबरशिप रिन्यू तो वो कर नहीं पा रहे, उसके बाद इकामा भी रिन्यू नहीं हो रहा, अब वो ना तो छुट्टी जा सकते ना एग्जिट जा सकते, फंसे हुए Saudi Arab में कई ऐसे लोग हैं। तो जिन लोगों ने भी फेक सर्टिफिकेट डिग्री डाला है आपको सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि इस पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। Saudi Arab का जो लॉ है उसके अकॉर्डिंग आप पे एक्शन लिया जाएगा। अब कई लोग मेरे साथ में फीडबैक शेयर कर रहे थे कि उनके कुछ फ्रेंड्स को पकड़ा पुलिस ने इसके वजह से, कई लोग छुट्टी गए जब इकामा उनका वैलिड था, उसके बाद दोबारा वापस आए ही नहीं, कई लोग फाइनल एग्जिट चले गए, दोबारा Saudi Arab आए ही नहीं। तो अभी भी कुछ लोगों के माइंड में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई फाइनल इसका सॉल्यूशन क्या है, जिन्होंने फेक डाला है, कितना साल का जेल होगा या फिर कितना जुर्माना होगा, उनको क्या करना पड़ेगा। देखिए, मैं डराने के लिए ये सब चीज़ नहीं बता रहा हूँ, मैं समझ सकता हूँ बहुत पैथेटिक मोमेंट होगा उन लोगों के लिए, ये बहुत टफ सिचुएशन है। तो अभी तक क्या होगा उसको लेकर के कोई आपको नहीं बता सकता। Saudi Arabia का जो कानून है उसके तहत एक्शन लिया जाएगा। एक्शन कैसे होता है कोर्ट के तरफ से, लोग देखते हैं कितना बड़ा क्राइम है ये, उसके बाद जो जज होते हैं वो फैसला सुनाते हैं। तो फ़िलहाल उस चीज़ का वेट करना पड़ेगा। जिनका भी मेंबरशिप Suspend हुआ है, सॉरी टू से आप लोग रिन्यू नहीं कर सकते अपना मेंबरशिप को, वहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है। मैंने बात भी किया Saudi Council Of Engineer से, उन्होंने कहा रिन्यूअल का ऑप्शन नहीं है, उनको हम एक ऑप्शन दे रहे हैं अपील करने का, अगर वो चाहें तो अपने साइड से जस्टिफिकेशन दे सकते हैं। तो ये थी वो अपडेट जिनका मेंबरशिप Suspend है Saudi Council Of Engineer में, उनके लिए। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.